हेलो दोस्तों, आज हम लोग करने वाले हैं इंडिविजुअल डिफरेंसेस के 10 क्वेश्चंस जो कि CTET 2021 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें। First question, which of the following statement is true about the individual differences? Individual differences के रिलेटेड कौन सा एक जो स्टेटमेंट है वो ट्रू है? पहला कि different different behaviour in an individual, एक इंडिविजुअल में डिफरेंट बिहेवियर होते हैं। Different qualities in an individual, difference between two individuals, none of the above. ये बहुत ही एक इजी क्वेश्चन है। इसका, इसके लिए आपको सिर्फ ये इंडिविजुअल डिफरेंसेस का जो मतलब है वो पता होना चाहिए। इंडिविजुअल, इसका बहुत, इसका, इसका जो राइट आंसर है वो है डिफरेंस बिटवीन टू इंडिविजुअल्स। आपको बता दें कि कोई भी दो इंडिविजुअल्स जो होते हैं वो कभी भी सेम नहीं होते। इवन कि जो आइडेंटिकल ट्विंस होते हैं ना, जो जुड़वा बच्चे होते हैं, उनमें भी कुछ ना कुछ डिफरेंसेस होते हैं। ऑल्दो 90% तक वो बच्चे आपस में उनके जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जो डेवलपमेंट है वो सेम ही होता है, बट फिर भी उनमें 10% का डिफरेंस पाया ही जाता है। और इंडिविजुअल डिफरेंसेस का मतलब यहाँ पर मोस्टली ये है कि जो दो इंडिविजुअल्स है, कोई भी दो इंडिविजुअल्स हैं, उनमें डिफरेंसेस होते ही हैं। किसी भी क्लास में अगर दो बच्चे हैं उनमें अलग-अलग तरीके, तरह के डिफरेंसेस होंगे। कोई कलर में, कोई कलर में अलग होगा, कोई पढ़ने में कोई अलग किसी का अलग इंटेलिजेंस लेवल होगा, किसी का अलग इंटेलिजेंस लेवल होगा, कोई अच्छे से, कोई जल्दी सीख जाता होगा चीज़ों को, कोई धीरे सीखता होगा। तो बीइंग अ टीचर आपको इन्हीं सब चीज़ों का ध्यान रखना है। Question number two, the low level of proficiency of learners in a language may be due to, कि लर्नर की जो प्रवीणता है सीखने की चीज़ों की, जो लैंग्वेज को सीखने की जो प्रवीणता है, जो गति है, वो अगर किसी बच्चे में धीमी है तो उसका क्या कारक, क्या कारण हो सकता है। इसके चार ऑप्शंस दिए गए हैं। पहला option nature and structure of the language, कि जो लैंग्वेज का स्ट्रक्चर एंड नेचर है मे बी वो डिफिकल्ट होगा। जैसा कि आपको पता होगा चाइनीज जो, जो लैंग्वेज है वो बहुत ही डिफिकल्ट है सीखने में, तो क्या ये कारण हो सकता है। सेकंड कि not comprehending the scope of the language, कि लैंग्वेज का जो स्कोप है, लैंग्वेज का जो दायरा है, उसको, उसका पता ना होना लर्नर को। थर्ड टीचर बायस, कि टीचर बायस, और fourth all of the above, कि इनमें से ऊपर के सभी कारक होंगे, सभी कारण होंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑल ऑफ the above, क्योंकि ये सभी कारण जो होते, होते हैं वो अफेक्ट करते हैं लैंग्वेज लर्निंग का प्रोफिशिएंसी को। Question number three, for understanding the individual differences among students in class the teacher should. Individual differences जो छात्रों में होते हैं उनको समझने के लिए एक शिक्षक को क्या होना चाहिए। आपके ऑप्शंस हैं, पहला आइडियलिस्टिक होना चाहिए, एक टीचर को आदर्श, आदर्श होना चाहिए उसके, इसको, उसके क्लास का। दूसरा टीचर को, एक टीचर को अफेक्टिव होना चाहिए कि वो हर एक बच्चे को समझ पाए अपने अलग अलग पर्सपेक्टिव से समझ पाए, साइकोलॉजिस्ट होना चाहिए या जनरल साइकोलॉजिस्ट यानी कि मनोवैज्ञानिक। तो इसका जो सही आंसर है वो आप वो वो होगा इफेक्टिव, क्योंकि एक टीचर को साइकोलॉजिस्ट तो होना नहीं है एंड उसको आइडियल इन केसेस में नहीं होना है जब उनको इंडिविजुअल डिफरेंसेस में इंडिविजुअल डिफरेंसेस फाइंड आउट करने हैं। टीचर को इफेक्टिव होना है क्योंकि वो हर एक बच्चे को उसके हर एक बच्चे का अपना अलग अलग पर्सपेक्टिव होता है। एक अफेक्टिव टीचर ही हर एक बच्चे के अलग अलग पर्सपेक्टिव को समझ पाएगा एंड उसके अनुसार उनको नए नए चीज़ें लर्न करने में हेल्प कर पाएगा। Question number four, what knowledge should a teacher possesses to understand the individual differences in the psychology of a children? बच्चों की जो मनोवैज्ञानिक बच, बच्चों का जो मनोविज्ञान है उनको समझने के लिए एक शिक्षक को कौन सा नॉलेज होना चाहिए? क्या उन्हें हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंट का नॉलेज होना चाहिए, उन्हें सिर्फ हेरिडिटी का नॉलेज होना चाहिए, या फिर उन्हें जो पर्यावरण है इन्वायरमेंट है उसका नॉलेज होना चाहिए, या फिर उसे एक मेडिकल चेकअप कर उसे एक मेडिकल चेकअप करने के का एक नॉलेज होना चाहिए जो वो बच्चों को एक मेडिकल चेकअप कर पाए। तो हमें बच्चों की साइकोलॉजी को जानना है, उनके उनमें ये नहीं जानना है कि उनके अंदर कौन कौन से डिजीजेज हैं। तो इसके लिए हमें एक शिक्षक को हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंट दोनों फैक्टर्स की जानकारी होनी चाहिए कि दोनों की वजह से ही बच्चों में जो उनका अलग अलग डिफरेंसेस होते हैं वो इस्टेब्लिश होते हैं। तो इसलिए एक शिक्षक को हमेशा हेरिडिटी एंड इन्वायरमेंट दोनों की बराबर नॉलेज होनी चाहिए। Question number five, which of the following development causes individual differences in any child? कि दो बच्चे अगर दिए हुए हैं आपके पास, तो आप अगर उन उनके बीच के आपको इंडिविजुअल डिफरेंसेस बताने हैं तो आप उसके लिए कैसे बताओगे दोनों के बीच का? तो डेफिनेटली दोनों का जो फिजिकल डेवलपमेंट है, हाइट, कलर, स्ट्रेंथ, ये दोनों में अलग अलग होगा। अगर दो बच्चे अगर दो बच्चे हैं तो तो उनमें फिजिकल डेवलपमेंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है डिफ्रेंशिएट करने का टू बच्चों में, यानी कि दो बच्चों के बीच का जो डिफरेंस है उसको बताने में। फिर दोनों का मेंटल डेवलपमेंट की दोनों का किस तरह से उनका मानसिक विकास हुआ है यह बताने के लिए भी हमें उनका मेंटल डेवलपमेंट चेक करना होगा। और इमोशनल डेवलपमेंट कि बच्चा कहाँ पे एक्सपोज्ड है, बेसिकली अगर उसके माता पिता इमोशनल हैं तो डेफिनेटली, या फिर वो एक इमोशनल फैमिली में बिलोंग करता है तो डेफिनेटली ये रहेगा कि वो एक इमोशनल बच्चा भी बनेगा। लेकिन अगर कोई बच्चा है जिसके माता पिता कठोर हैं तो डेफिनेटली वो इमोशनल उतना उतना कम उतना नहीं रहेगा और वो अपने आप को संभाल सकता है बेसिकली। तो बेसिकली ये तीनों फैक्टर्स जो हैं वो रिस्पॉन्सिबल हैं। तो इसका सही आंसर होगा all of the above.
Question number six, during classroom discussions the teacher pay attention to boys only rather than girls. This is an example of gender bias, gender identity, gender equity, gender constancy. तो क्वेश्चन दिया गया है कि अगर किसी क्लासरूम डिस्कशन के दौरान एक शिक्षक जो है वो बॉयज़ को ज़्यादा अटेंशन दे रहा है कंपैरिजन टू गर्ल्स का, तो ये किसका एग्जाम्पल है? तो ये क्लियर कट एग्जाम्पल है जेंडर बायस का। जब भी हम अगर किसी एक पर्टिकुलर जेंडर को फेवर करते हैं और दूसरे दूसरे जेंडर को नेगलेक्ट करते हैं, तो ये क्लियर कट एग्जाम्पल होता है बायसनेस का, कि हम लोग हम लोग दोनों में भेदभाव कर रहे हैं। और बीइंग अ टीचर आपको जेंडर इक्विटी लानी है क्लास में, ना कि जेंडर बायसनेस। आपको किसी एक जेंडर को नीचा नहीं दिखाना और किसी एक किसी एक जेंडर को ज़्यादा सपोर्टिव नहीं होना। आपको समान भावना अपने अंदर रखनी है सभी जेंडर को लेकर। Question number seven, which of the following method is best to know the individual differences among students? कि अगर स्टूडेंट्स के बीच में हमें इंडिविजुअल डिफरेंसेस हमें जानने हैं तो इसके लिए सबसे बेस्ट कौन सा मेथड होगा? एसे राइटिंग कंपटीशन, कि हम लोग बच्चों के बीच में उन्हें एसे राइटिंग करने के लिए एक टेस्ट दे दें। Participation of students in discussions की स्टूडेंट्स किस तरह से डिस्कशन में पार्टिसिपेट कर, कर पा रहे हैं। एंड टर्म रिजल्ट्स, या फिर हमें हम उन लोगों के रिजल्ट्स के रिजल्ट के बेसिस पे जज करें, या फिर साइकोलॉजिकल टेस्ट्स। तो इसका जो सही आंसर है वो होगा साइकोलॉजी साइकोलॉजिकल टेस्ट। हम लोग स्टूडेंट्स को एक साइकोलॉजी साइकोलॉजिकल टेस्ट के दौर के के द्वारा ही उनके बीच का जो इंडिविजुअल डिफरेंसेस है उनको जानते हैं। इनमें बहुत इसमें बहुत सारे टेस्ट होते हैं, जैसे personality test, achievement test, attitude test, emotional intelligence test. Question number eight, meaning of intra individual differences. इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं। वैसे ही है ये एक बहुत ही इजी क्वेश्चन। इसमें मेन जो टर्म है ना वो है इंट्रा। आपको सिर्फ ये दो टर्म दिए हुए होते हैं, एक इंट्रा और एक इंटर। आपको इन दोनों के बीच का डिफरेंस पता रखना है। इंट्रा अगर किसी क्वेश्चन में दिया हुआ है वो एक पर्टिकुलर किसी एक इंडिविजुअल की बात कर रहा है, लेकिन अगर इंटर दिया हुआ है तो वो दो इंडिविजुअल्स की बात कर रहा है, आपस ये दो इंडिविजुअल के किसी एक पर्टिकुलर ट्रेट की बात कर रहा है। लेकिन अगर इंटर इंटर इंट्रा दिया हुआ है मतलब कि एक ही इंडिविजुअल के अंदर की बात है ये। तो इसके चार ऑप्शंस दिए गए हैं। Difference among various traits in a given individual, तो इसका करेक्ट आंसर है वो यही है कि एक इंडिविजुअल के जो वेरियस ट्रेट्स होते हैं उनके बीच का डिफरेंस ये। और टू और मोर इंडिविजुअल्स, अगर क्वेश्चन में इंटर दिया होता तभी ये हम लोग कर पाते। Difference in a given trait in an individual associated with the passage of time, नहीं, हम लोग समय के साथ एक पर्टिकुलर ट्रेट में अंतर नहीं देखना है। Difference in a particular trait in in an individual, ये भी नहीं होगा। इसका करेक्ट आंसर जो है वो फर्स्ट है।
Question number nine, the knowledge of individual differences helps teacher in, कि इंडिविजुअल डिफरेंसेस जो गुण, जो दो इंडिविजुअल्स के बीच में जो अंतर होता है उसका नॉलेज एक शिक्षक को कब मदद करता है। आपके ऑप्शंस हैं understanding the futility of working hard with the backward students as they can never be at par with the class. Futility का मतलब होता है निरर्थकता, कि जो बैकवर्ड बच्चे होते हैं वो क्लास में बाकी बच्चों के साथ कम्पीट नहीं कर पाते और वो कभी कर नहीं सकते, नेवर। तो हमें एक कभी भी एक टीचर को नेगेटिव या फिर CTET का जो एक क्वेश्चन होता है उसमें कभी भी आपको नेगेटिव ऑप्शंस को हमेशा नेगलेक्ट करना, सबसे पहले उन नेगेटिव ऑप्शंस को ही नेगलेक्ट करना है। दूसरा, accepting and attributing the failure of students to their individual differences, कि हमें एक स्टूडेंट्स का जो फेलियर है और उसको एक्सेप्ट कर लेना है और उसको एट्रीब्यूट कर देना है कि नहीं ये बस इंडिविजुअल डिफरेंसेस में जो अंतर था इसलिए दो दो स्टूडेंट्स एक समान नहीं है और उनमें वो एक एक कमज़ोर है एक तेज है। Third, making their presentation style uniform to benefit all students equally, कि हर एक बच्चे को उस एक सेम एक ही स्टाइल में प्रेजेंट करना है और एक ही तरीके से कॉन्सेप्ट को समझाना है, ये भी गलत एक धारणा है। Fourth, assessing the individual needs of all students and teaching them accordingly. तो अगर इंडिविजुअल डिफरेंसेस का जो का जो नॉलेज है ना वो हमें बताता है कि हर एक इंडिविजुअल जो है वो सीख सकता है, उसकी एक पर्टिकुलर नीड होती है। अगर आप उसके नीड को समझ गए ना और आप उसको अलग तरीके से समझाओगे तो वो बच्चा समझ जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा assessing the individual needs of all all students and teaching them accordingly. हर एक बच्चे को उनकी तरह से समझाओ ना, आप सब बच्चों को एक ही तरह से समझाओगे तो वो कैसे समझ पाएगा, हर एक का पर्टिकुलर एक नीड है। Question number nine, which of the following factors affecting the differences in an individual. एक इंडिविजुअल में जो डिफरेंसेस आते हैं उनके लिए कौन से रिस्पॉन्सिबल फैक्टर्स हैं। आपके ऑप्शंस दिए गए हैं environment, heredity, gender bias and all of the above. इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑल ऑफ the above. चलिए एक एक करके समझते हैं। पहला हेरिडिटी। हेरिडिटी एक है हेरिडिटी एक इंडिविजुअल के में डिफरेंसेस कैसे लाता है मैं आपको बताता हूँ कि जब भी दो बच्चे अगर जन्म ले रहे हैं ना तो आपको पता है कि एक इंसान के अंदर में 46 क्रोमोजोम्स होते हैं और ये जो दो क्रोमोजोम्स हुए एक्स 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 वाई, ये ये डिसाइड करता है उसका जेंडर, बच्चे का जेंडर कि वो फेल मेल होगा या फीमेल होगी। तो हेरिडिटी यहीं पे डिफरेंसेस हो गया ना दो बच्चों के बीच में। और पहला हेरिडिटी, एनवायरनमेंट, अगर कोई बच्चा गरीब है तो डेफिनेटली ये है कि उसका मेंटल डेवलपमेंट अलग लेवल पर, उसको अच्छे अच्छा एजुकेशन नहीं मिला होगा तो उसका उसका मेंटल डेवलपमेंट का जो लेवल है वो अलग होगा। और कहीं पे कोई रिच प्रिविलेज बच्चा है तो उसका मेंटल डेवलपमेंट अलग होगा। तो दो बच्चों के बीच में हो गया ना डिफरेंसेस। थर्ड, जेंडर बायसनेस। आपको पता है कि समाज में कुछ आ, ऐसा ऐसा ट्रेडिशन है, ऐसी प्रथा है, कुप्रथा है कि जो कि कुछ मेल्स और फीमेल्स के बीच में डिफरेंसेस तय करती, डिफरेंसेस लाती है और मेल्स को मेल्स को कहती है कि नहीं आप आउटडोर वाले काम करो, आप कमा के लाओ घर में पैसे, एंड फीमेल्स को कहती है कि नहीं नहीं आप घर वाले काम ही करो सारे। तो इससे क्या है कि इनसे भी फिजिकल डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट और सोशल डेवलपमेंट जो बच्चों, इमोशनल डेवलपमेंट जो बच्चों का होता है, जो दो इंडिविजुअल का है वो डिसाइड होता है। तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर जो है वो होगा ऑल ऑफ the above. और लास्ट में thank you so much video देखने के लिए, और प्लीज़ आप लोग कुछ कमेंट करें जिससे मैं इम्प्रूव कर पाऊँ अपना कंटेंट। I know कि अभी स्टार्टिंग है, मैं थोड़ा अटक अटक के बोल रहा हूँ, आपको थोड़ा समझने में मेरी भाषा जो है वो प्रॉब्लम आ रही होगी, बट मैं अपने आप को धीरे धीरे इम्प्रूव करूँगा, आप लोग बस साथ रहना।